हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में। दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट जो है कमेंट के माध्यम से पूछ रहे थे कि सर मैट्रिक का रिजल्ट कब आएगा, तो मैट्रिक का रिजल्ट कब आएगा, क्योंकि यूट्यूब के ऊपर पूरा जो है अफवाहें फैलाया जा रहा था कि आज आएगा, कल आएगा, परसों आएगा। लेकिन दोस्तों आपको बता दें, मेरे द्वारा कोई भी रिप्लाई आप लोगों को नहीं दिया जा रहा था, ना ही कोई इस टाइप का वीडियो बनाया जा रहा था कि आज आएगा रिजल्ट, कल आएगा। क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि मेरे द्वारा कोई भी गलत जानकारी आप लोगों को नहीं दिया जाता। जब तक कोई भी ऑफिशियल जानकारी मेरे पास नहीं आ जाता है तब तक मैं न तो आप लोगों को रिप्लाई करता हूं या न ही आपको कोई वीडियो बना करके देता हूं। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ फाइनली जो है बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर जी के द्वारा जो है matric result 2020 का जो है डेट जारी कर दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में सारा जानकारी आप लोगों को हम बताने वाले हैं कि आखिर बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने matric result 2020 से रिलेटेड जो है क्या क्या जानकारी दी है, क्या आपका डेट फिक्स किया गया है। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि सारा जानकारी जो है, जो सही जानकारी है वो आपको मिल सके। और जो लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं, वीडियो को लाइक कर लीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि जो सही जानकारी है वही आप दूसरों तक पहुंचाने की काम करेंगे। जो लोग चैनल पर नए हैं वो लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि कोई भी जो सही जानकारी हो वो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं कि कोई ये गलत जानकारी नहीं है। अभी दोस्तों आप देख सकते हैं कि हम जो है लाइव हिंदुस्तान डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं और यहाँ पर कोई भी गलत जानकारी नहीं दिया जाता। जो लाइव हिंदुस्तान डॉट कॉम जो आपका यहाँ पर जो आपका रिपोर्टिंग जो आपका वेबसाइट है, इस पर कोई भी गलत जानकारी नहीं दिया जाता, कभी भी यहाँ पर सही जानकारी ही दिया जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिहार बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया कब तक आएगा bseb matric result. तो, तो चलिए सारा जानकारी पढ़ करके हम आप लोगों को सुनाते हैं कि आखिर बिहार बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर जी के द्वारा जो है matric result से संबंधित क्या कुछ कहा गया है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप भी इस बार जो है ITI प्रवेश परीक्षा 2020 का जो है तैयारी कर रहे हैं और अगर अभी तक आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि आपको हमारे ITI वाले मोबाइल ऐप पर जो है ITI प्रवेश परीक्षा 2020 के बेहतर तैयारी के लिए 10 प्रैक्टिस सेट, 10 साल का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन और उस पर आपको दोस्तों सभी सब्जेक्ट का जो है चैप्टर वाइज महत्वपूर्ण क्वेश्चन का PDF आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। तो जो लोग अभी तक जो ITI वाले मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक हम दे दिए हैं, वहाँ से जा करके जल्द से जल्द आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, सब कुछ वहाँ पर आपको फ्री में मिलने वाला है। तो चलिए जो है हम आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर और जो लोग डाउनलोड करके रखें वो लोग अपडेट कर लीजिएगा, काफ़ी नया चीज़ वहाँ पर जोड़ा गया है। यहाँ पर अब आप देख सकते हैं कि अगर 3 मई के बाद लॉकडाउन नहीं बढ़ाया गया तो बिहार बोर्ड 10वीं रिजल्ट जो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मई के पहले या दूसरे सप्ताह में घोषित कर दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिहार बोर्ड विद्यालय परीक्षा समिति अध्यक्ष आनंद किशोर ने कहा कि लॉकडाउन खत्म होने के बाद जल्द ही बोर्ड matric result जारी कर देगा। चूँकि 75% मूल्यांकन कार्य हो चुका है, इसलिए हमें आगे की है ना प्रक्रिया पूरी करने में सिर्फ तीन से चार दिन लगेंगे। उन्होंने कहा कि अगर लॉकडाउन आगे नहीं बढ़ाया गया तो बिहार बोर्ड दसवीं रिजल्ट 10 मई या उसके आसपास जारी कर दिया जाएगा। यानी कि यहाँ पर आप क्लियरली देखा आपने कि जो है यहाँ पर आपको क्लियरली बताया गया कि अगर जो आपके बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर जी हैं, उन्होंने बताया कि अगर तीन मई के बाद भी अगर लॉकडाउन का डेट अगर नहीं बढ़ता है तो 10 मई के आसपास जो है आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि उन्होंने बताया कि तीन से चार दिन जो है अब उनको रिजल्ट तैयार करने में लगेगा, क्योंकि बहुत कम काम बचा हुआ है। तो आशा करते हैं कि आज का जानकारी आप लोगों को अच्छा लगा होगा। जानकारी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए। जो लोग ITI वाले मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए, काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो वो लोग डाउनलोड कर लीजिए। और ITI का क्लास जो है हमारे दूसरे चैनल पर चल रहा है, जिस चैनल का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, तो वहां से जाकर के भी जो है आप लोग तैयारी कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।